नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आप लोगों के अपने चहीते मनपसंद यूट्यूब चैनल tech chaupal पर। दोस्तों, bsnl के पीआरसी को लेकर के एक लेटेस्ट आप न्यूज़ कह सकते हैं या फिर अपडेट कह सकते हैं निकल के आ रही है, जो पी अभिमन्यु जी बोल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, 3rd PRC को लेकर के इनका कहना है कि यह इतना आसान नहीं है। भले ही 5 तारीख को मीटिंग, 5 तारीख से मीटिंग स्टार्ट हो गई है, लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि 3rd PRC इंप्लीमेंट हो जाएगा, लेकिन ये ऐसा कह रहे हैं कि 3rd PRC bsnl में अभी इम्प्लीमेंट होना या कुछ साल के अंतर्गत भी इम्प्लीमेंट होना इतना आसान नहीं है। ये दोस्तों मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये पी अभिमन्यु जी बोल रहे हैं। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं थोड़ा डिटेल से कि पी अभिमन्यु जी और क्या बोल रहे हैं 3rd PRC को लेकर के। वीडियो में दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दें और अपने विचार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा कि क्या ये सही कह रहे हैं कि इतना आसान नहीं है 3rd PRC लगना। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और bsnl से रिलेटेड कोई भी अपडेट पीआरसी चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। कोई भी न्यूज आएगा मैं अपने चैनल पे वीडियो के माध्यम से आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं bsnl EU की ऑफिशियल साइट पे। दोस्तों जो जैसे ही हम लोग वहां पे जाएंगे, ये है bsnl EU का ऑफिशियल साइट। यहाँ आने के बाद दोस्तों 9 मार्च का अपडेट इन्होंने दिया है कि वेज रिवीजन से लेकर के कुछ फैक्ट। ये इसका इंग्लिश वर्जन है, मैं आपको हिंदी वर्जन बता दूं ताकि आपको थोड़ा और सही तरीके से समझ में आ जाए, या फिर इंग्लिश को ही मैं हिंदी में ट्रांसलेट करके आपको बताने वाला हूं। जैसा कि दोस्तों इनका कहना है कि वेज रिवीजन को लेकर के कुछ फैक्ट ये बताना चाह रहे हैं आप लोगों को। Wage revision talk have resume on fifth of March 2024, मतलब कि 5 तारीख से, जैसा मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि 5 तारीख से वेज रिवीजन का बातें जो है स्टार्ट हो चुकी है, जिसमें no meeting point has come on pay scale, जिसमें पे स्केल पर कोई भी ऐसा बात बन के नहीं आया। Next meeting will be on twenty second of March 2024, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था। अगली मीटिंग जो पीआरसी का है वो 22 मार्च को है। At this stage controversies are being created by misbehaviours या फिर आप कह सकते हैं mischievous elements regarding pay scale, जिसमें कुछ कंट्रोवर्सीज को क्रिएट की जा रही हैं कुछ लोगों के द्वारा। जैसा कि मेरा मानना है कि कुछ दिनों से जितने भी जूनियर इंजीनियर्स जेई लोग हैं उन्होंने आ, सभी जो एम्प्लॉय यूनियन को वो बोलना स्टार्ट कर चुके हैं, मेल स्टार्ट कर चुके हैं कि उनकी संख्या काफ़ी अच्छी है और उनका जो एन, एन आई ए 9 जो पे बैंड है ये लोग 3100 से स्टार्ट कर रहे हैं और उनका मानना है कि जो जेई का पे बैंड स्टार्ट होना चाहिए वो 35,000 से ऊपर का स्टार्ट होना चाहिए। हमें लगता है वही लोग इनको काफ़ी मैसेज किए हैं या फिर कई यूनियन जो भी डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरीज हैं वो लेटर लिख करके ऊपर दे रहे हैं। इन चार दिनों का ये सिलसिला है काफ़ी, क्योंकि जेई लोगों का काफ़ी इसमें लॉस हो रहा है, इसको लेकर के उन्होंने काफ़ी मेल वगैरह इनको भेजे हैं, व्हाट्सअप भी काफ़ी इनको भेजे हैं। तो हमें लगता है उसी के बाद से इनका ये लिखना है कि इस वेतनमान को लेकर शरारती तत्वों द्वारा विवाद खड़ा किया जा रहा है। ऐसा इनका कहना है कि कुछ शरारती तत्व इस वेतन का जो पे बैंड है उसको लेकर के कुछ विवाद खड़ा कर रहे हैं, ऐसा इनका कहना है। कुछ साथियों को लग रहा है कि वेज रिवीजन का निपटारा जल्द हो सकता है। इनका ऐसा कहना है कि कुछ लोगों को लग रहा है कि वेज रिवीजन का जो निपटारा है वो बहुत जल्द हो हो सकता है, ये बिल्कुल गलत है। अगर वेतन पुनरीक्षण समझौते पर हस्ताक्षर भी हो जाए और उसे कैबिनेट की मंजूरी, फिर उसके बाद क्या होगी, उसको कैबिनेट की मंजूरी लेनी पड़ेगी। अगर इनका कहना है, चलिए हम मान लेते हैं कि जो पे बैंड है उस पर सिग्नेचर भी हो जाता है, एग्रीमेंट भी हो जाता है, तो उसके बाद वो कहाँ जाएगा, कैबिनेट में मंजूरी को लेकर के जाएगा। वर्तमान में कैबिनेट के निर्णय के अनुसार bsnl वेतन संशोधन के लिए पात्र नहीं है। तो इनका कहना है कि चलिए अगर समझौता हो भी जाता है पे बैंड पे तो वो कैबिनेट में जाएगा अप्रूवल के लिए, और वर्तमान में कैबिनेट ने क्या कहा है कि bsnl में वेतन संशोधन अभी नहीं हो सकता, वो उसके पात्र नहीं है क्योंकि वो घाटे में चल रही है, इसलिए कैबिनेट को अपना फैसला बदलना होगा। इनका कहना यह है कि अगर चलो मान लेते हैं कि पे बैंड कुछ शरारती तत्व जो काफ़ी गलत इंफॉर्मेशन को शेयर कर रहे हैं कि कि वेज रिवीजन का निपटारा जल्द हो जाएगा, तो ये बिल्कुल गलत है। अगर वेज रिवीजन पे चलो मान लेते हैं कि समझौता हो भी जाता है तो उसके बाद वो जाएगा कैबिनेट में, और कैबिनेट तो पहले से ही कह दिया है कि bsnl को वेतन संशोधन के लिए bsnl पात्र नहीं है क्योंकि वो घाटे में चल रहा है। तो इसके लिए कैबिनेट को अपना फैसला पहले बदलना होगा कि वो घाटे में जा रही है फिर भी हम उसको वेज रिवीजन दे सकते हैं, और यह इतना आसान नहीं है। इनका ऐसा कहना है कि यह इतना आसान नहीं है कि कैबिनेट अपना जो निर्णय है उसे बदले। कुछ ही दिनों में संसद चुनाव की अधिसूचना जारी होने वाली है, मतलब कुछ ही दिनों में इलेक्शन जो है वो उसके डेट्स आ जाएंगे, तो चुनाव खत्म होने तक कुछ नहीं होगा। दोस्तों ये यूनियन के लीडर हैं, बहुत बड़ा नॉन एग्जीक्यूटिव कर्मचारी का जो यूनियन है उसके ये लीडर्स हैं। इनका ही ये कहना है कि चुनाव खत्म होने तक कुछ नहीं होगा, मतलब कुछ भी नहीं होने वाला है 3rd PRC को लेकर के। तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर ये ही इतने निगेटिव रहेंगे उसको लेकर के तो आगे की क्या संभावना रहेगी। शायद मैं गलत भी हो सकता हूँ, आपकी क्या राय है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि अगर यूनियन के लीडर्स ही इतने निगेटिव रहेंगे कि कुछ होने ही वाला नहीं है इलेक्शन के पहले तक या फिर इलेक्शन के बाद तक भी कुछ होने वाला नहीं है, तो फिर पीआरसी को लेकर के धरना देने का क्या मतलब है? जब आप पहले से ही मान चुके हैं कुछ होने वाला नहीं है, तो फिर सिर्फ इसलिए कि हम अपने मेंबर्स को लगे कि मैंने कुछ ना कुछ किया है, इसके लिए क्या आप कर रहे हैं?
शायद मैं गलत भी हो सकता हूं, आपकी क्या राय है आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा दोस्तों। तो आगे ये दोस्तों क्या कहते हैं कि चुनाव खत्म होने तक कुछ नहीं होगा, संसद चुनाव के बाद भी नई सरकार को bsnl में वेतन संशोधन की अनुमति देने के लिए एक राजनीतिक निर्णय लेना होगा। इनका कहना है कि अगर चलो चुनाव खत्म भी हो जाता है, उसके बाद नई सरकार भी आ जाती है, तो bsnl में वेतन संशोधन के लिए एक राजनीतिक निर्णय लेना होगा उसे। bsnl जैसे घाटे में चल रहे कई सार्वजनिक उपक्रम हैं जिनके कर्मचारी भी वेतन संशोधन की मांग कर रहे हैं। इनका कहना है कि bsnl जैसे बहुत सारे पीएसयू हैं जिनके कर्मचारी जो घाटे में चल रहे हैं, उनके कर्मचारी भी क्या कर रहे हैं, वेतन संशोधन की मांग कर रहे हैं। ये सभी मुद्दे हैं। bsnl ईयू वेतन संशोधन के समाधान के लिए सर्वोच्चम संभव कदम उठा रहा है, मतलब पूरी कोशिश कर रहा है कि वेतन संशोधन हो सके। सो, सोलह बारह दो हजार सॉरी सोलह फरवरी दो हजार चौबीस को एक दिवसीय हड़ताल का आयोजन कर वेतन पुनरीक्षण का मजबूत दावा किया है। इनका कहना है कि सोलह तारीख को इन्होंने हड़ताल ऑलरेडी किया था एक दिन का, वेतन को इसको लेकर के, 3rd PRC को लेकर के। अतः साथियों से अनुरोध है कि यूनियन पर भरोसा रखें और शरारती तत्वों द्वारा फैलाए जा रहे विवादों व अफवाहों पर ध्यान न दें। इनका कहना यही है कि कुछ शरारती तत्वों द्वारा ऐसा कहा जा रहा है कि जल्द ही वेज रिवीजन का निपटारा हो सकता है, तो ऐसा बिल्कुल भी गलत है, क्योंकि अगर हम लोग साइन कर लेते हैं पे बैंड पे, जो एग्रीमेंट कर भी लेते हैं, तो ये एग्रीमेंट जाएगा कैबिनेट में, और कैबिनेट तो पहले से ही कह चुका है कि bsnl घाटे में चल रहा तो उसका पे रिवीजन नहीं हो सकता। तो उसके लिए कैबिनेट को अपना डिसीजन बदलना होगा कि जो भी पीएसयू घाटे में चल रही है, चलो उनको हम लोग पे रिवीजन दे सकते हैं। ऐसा कैबिनेट को अपना जो वो है आ, पहले से वो मान चुकी है, उसको बदलना होगा अपने निर्णय को, जो कि मुश्किल नहीं लग रहा है। और कुछ ही दिनों में इलेक्शन की डेट्स आ जाने वाली हैं, तो इलेक्शन तक तो कोई संभावना नहीं है। और इलेक्शन के बाद भी अगर पे रिवीजन की बात हो तो उसमें सरकार को एक राजनीतिक निर्णय लेना पड़ेगा कि जो पीएसयू लॉस में चल रही हैं उनको भी आ, पे रिवीजन दिया जाए, एक राजनीतिक निर्णय लेना पड़ेगा, जो कि काफ़ी मुश्किल लग रहा है, ऐसा इनका कहना है। यही सब मुद्दे हैं, ऐसा दोस्तों ये कह रहे हैं कि मतलब मोटा-मोटी ये कहा जाए, इनका कहना दोस्तों ये है कि यह इतना आसान नहीं है। तो दोस्तों ये था 3rd PRC को लेकर के हमारे यूनियन लीडर्स पी अभिमन्यु जी का जो अपडेट था कि आप एक तरह से सच्चाई भी कह सकते हैं कि आप जो आशा लगा के बैठे हुए हैं कि पीआरसी जल्द से जल्द हो जाएगा, अभी इलेक्शन आने वाले हैं या इलेक्शन के बाद भी हो जाएगा, तो आप देख लीजिए कि ये सच्चाई है, बाकी आपकी मर्जी।
आपकी इच्छा शक्ति क्या कहती है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को लेकर के आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। और हाँ, मैं फिर से कहना चाहूँगा, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और इस वीडियो को लाइक करके उनके साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा जिनको इस वीडियो की, इस खबर की ज़रूरत है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा।